Hi guys, good morning to all. एक बार फिर से आप सबका स्वागत है wifistudy चैनल पे, which is a part of Unacademy. So यहाँ पर हम लोग जो आज टॉपिक डिस्कस करने वाले हैं वो होगा अक्टूबर का कंपाइलेशन। ठीक है, हम लोग अक्टूबर का जो कंपाइलेशन है वो आज पढ़ने वाले हैं। ये क्लास आपका रिकॉर्डेड फॉर्म में रहेगा, पहले ही बता दिया है, तो चिंग चोंग पिंग कुछ ऐसा मत करिएगा। सेकेंडली, आप लोगों का एग्जाम शेड्यूल्ड है, आप सभी को पता है 9 तारीख से पेपर स्टार्ट होने जा रहा है सीपीओ का, तो ये क्लास उससे पहले आना ज़रूरी था। ठीक है, तो कुछ काम की वजह से क्लास जो है वो लाइव नहीं है, बट ये क्लास आपके लिए आना ज़रूरी था टाइम से पहले, इसलिए मैंने इसको रिकॉर्ड कर दिया है। रात के बज चुके हैं 10 और हम यहाँ पर ये क्लास रिकॉर्ड करने जा रहे हैं। हे प्रभु, क्या होगा, मतलब दिन की शुरुआत current affairs, दिन का अंत current affairs, it's all about current affairs. एक वो ब्रांड आती है ना ऑल अबाउट, देखा होगा, अरे आपकी दीपिका भाभी, बस वही वाला बिल्कुल यहाँ पे ऐसा हाल हो रहा है, it's all about current affairs. चलिए शुरुआत करेंगे, बस क्लास के लिंक को एक बार इसे लाइक और शेयर कर दीजिएगा। रैपिड फायर के तरीके से क्वेश्चंस आएंगे, इसकी जो पीडीएफ है वो मैं आपको टेलीग्राम पे शेयर कर दूंगी, आप वहां से इसको डाउनलोड भी कर लीजिएगा। सितंबर का कंपाइलेशन मैंने ऑलरेडी पढ़ा दिया था मैराथन क्लास में, वहां से देख लीजिएगा। और बाकी आपका जो रिवीजन है 2022 का, उसका क्लास मंडे को और ट्यूसडे को शाम को 4 बजे Unacademy ऐप पे रहेगा। आइए जरा शुरुआत करते हैं और देखते हैं आज कौन-कौन से क्वेश्चंस हैं जो आपके अक्टूबर के मंथ से सबसे ज्यादा जरूरी हैं। सेशन को बस एक बार इसे शेयर जरूर मार देना और आगाज किया जाए। एक बार से कमेंट बॉक्स के अंदर थंब अप कर दीजिए सो that हम लोग का जो सवालों का सिलसिला है उसे शुरू किया जा सके। आइए जरा शुरुआत करते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन आपके सामने आता हुआ, फटाफट से क्वेश्चन पढ़ना और फटाफट से आंसर करिएगा, ज्यादा समय मत लीजिएगा। पहला सवाल, Nicole Mann will create history, इनके द्वारा हिस्ट्री यानी कि इतिहास रचा गया है क्योंकि she is the first native American जिन्होंने क्या किया है, स्पेस पे ट्रैवल किया है और इनको भेजा गया है क्रू मिशन के लिए। अगर बात की जाए कि कौन से नंबर की फीमेल बनी है तो she is the first female, ये सबसे पहली ऐसी फीमेल बनी है जो कि नेटिव अमेरिकन है और जिन्होंने ऐसा कीर्तिमान स्थापित किया है। अगर हम बात करें कि और कौन-कौन सी फीमेल्स हैं जो यूएसए के साइड से गई हैं, देखो इंडियन ओरिजिन है लेकिन यूएसए के तरफ से गई हैं, तो जैसे सुनीता विलियम्स हो गई, कल्पना चावला जी का नाम हो गया, तो ये सब नाम भी आपको पता होने चाहिए। अगला सवाल, मोढेरा, ये इंडिया का सबसे पहला सोलर पावर्ड विलेज डिक्लेयर किया गया है और ये डिक्लेरेशन पीएम मोदी जी के द्वारा किया गया। सवाल में कहा जा रहा है कि कौन से राज्य के अंदर आपको देखने को मिलेगा। इसके पर्टिकुलर जगह पे आपको एक मंदिर भी मिलता है जिसे आप मोढेरा सन टेम्पल के नाम से भी जानते हैं। ये गुजरात के अंदर ही आपको मिलेगा। अगर आपसे कहा जाए, सॉरी, अगर आपसे कहा जाए solar powered, solar powered कोणार्क सन टेम्पल ये कहाँ पे आपको मिलेगा? तो this is in Odisha, this is in Odisha. Next question पे आइएगा, अगला सवाल, वाइल्ड लाइफ वीक जो है वो कब सेलिब्रेट किया जाता है? अगर हम वाइल्ड लाइफ एक्ट की बात करें तो वाइल्ड लाइफ एक्ट जो है वो बनाया गया था 1972 में। सवाल में कहा जा रहा है वाइल्ड लाइफ वीक जो है ये कब मनाया जाता है, तो ये सेलिब्रेट कब होगा? ये होगा 2 से लेके 8 अक्टूबर के बीच में। अगर हम 2 अक्टूबर की बात करें तो ये होता है हैप्पी वाला बर्थडे, किसका? आप सभी को पता है, और उनके हैप्पी वाले बर्थडे को यूएन ने डिक्लेयर किया हुआ है नॉन वायलेंस डे, वो भी इंटरनेशनल लेवल पर। ठीक है, तो इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर 2। अगले पे आइए, डी वाई चंद्रचूड़, इनको सीजीआई के रूप में नियुक्त किया जाएगा। सवाल में कहा जा रहा है कि कौन से नंबर के सीजीआई के रूप में इनकी नियुक्ति की जाएगी, तो डी वाई चंद्रचूड़ जो है ये यू यू ललित जी की जगह लेंगे, जिनका appointment as a forty ninth CJI के रूप में किया गया था और इनका जो अपॉइंटमेंट है ये फिफ्टी सीजीआई के रूप में अपॉइंट होने जा रहे हैं। जब भी सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया आएगा तो आर्टिकल नंबर 124 आपको देखने को मिलेगा। ये रहे यहाँ पे डी वाई चंद्रचूड़, इनका जो कार्यकाल होने जा रहा है वो कितने साल का होगा? 2 सालों का रहेगा। नेक्स्ट, इंटरनेशनल सोलर अलायंस की बैठक अभी हाल ही में आयोजित की गई अक्टूबर के अंदर। सवाल में पूछा जा रहा है कि इसका आयोजन कहाँ पर किया गया। इंटरनेशनल सोलर अलायंस का जो हेडक्वार्टर है वो आपको गुरुग्राम में मिलेगा और 17 तारीख से लेके 20 तारीख के बीच में इस कॉन्फ्रेंस का आयोजन किया गया है। सवाल में कहा जा रहा है कि कहाँ पर इसका आयोजन किया गया, तो ये दिल्ली के अंदर। कौन सा एडिशन है? फिफ्थ एडिशन है जिसका आयोजन किया गया था। ठीक है, आगे चलते हैं। Rest of India, rest of India इनके द्वारा अभी हाल ही में इनमें से कौन सी ऐसी टीम है जिसको हराया गया है, किसमें? ईरानी कप 2022 के अंदर, और इसका आयोजन कहाँ पे हुआ? राजकोट के अंदर इसका आयोजन किया गया। आपको बताना है कौन सी टीम को हराया, तो सुनिएगा, ईरानी ट्रॉफी जो है ये डोमेस्टिक क्रिकेट है और इसके अंदर आप देखेंगे तो रेस्ट ऑफ इंडिया जो है इन्होंने सौराष्ट्र को ही हराया है, यानी कि ये मैच जहां पर हो रहा था उसी जगह की टीम को इन्होंने हराया है। तो आंसर क्या होगा? सौराष्ट्र होगा। अगला कहा जा रहा है कि थर्टी सेकेंड नंबर का बिहारी पुरस्कार 2015 लिटरेसी का दिया गया है। आपको नाम बताना है, किताब का नाम क्या है? पांच रंग चोला पहन सखीरी, आपको बताना है नाम क्या होगा। तो डॉक्टर माधव हाडा, क्या नाम है? डॉक्टर माधव हाडा, इनको इस अवार्ड से सम्मानित किया गया है। और हाँ, ध्यान दीजिएगा कि ये जो अवार्ड है ये के के बिरला ग्रुप के द्वारा दिया जाता है, बिल्कुल वैसे ही जैसे कि व्यास सम्मान है और उसे भी के के बिरला ग्रुप के द्वारा ही दिया जाता है।
अगला सवाल, कहा जा रहा है कि यूनाइटेड नेशन यूनाइटेड नेशन के द्वारा जो यहाँ पर एक ह्यूमन राइट कमीशन बना हुआ है वो अलग है और ये वाला जो कमीशन है ये रिफ्यूजीज के लिए है, ये कमीशन अलग है। बोला जा रहा है नानसेन रिफ्यूजी अवार्ड 2022 किसको दिया गया, इस अवार्ड से किसको सम्मानित किया गया? तो ये हो जाएंगी एंजेला मर्केल। एंजेला मर्केल ने 2015 में जो माइग्रेशन हुआ था उस समय पर सबसे ज्यादा सुरक्षा प्रोवाइड की गई थी जर्मनी के द्वारा और उस समय पर ये वाइस चांसलर के रूप में काम कर रही थी। जर्मनी के अंदर वाइस चांसलर की जो पोस्ट होती है वो ज्यादा इंपॉर्टेंट और ज्यादा बड़ी होती है as compare to other post. इसका आंसर क्या होगा? Angela Merkel. अगला सवाल, एनी एरिक्सन, इनका जो नाम है ये बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि अभी हाल ही में इनको नोबेल अवार्ड मिला है लिटरेचर का। सवाल में कहा जा रहा है कि ये कौन सी कंट्री से बिलोंग करती हैं, तो कंट्री का नाम क्या हो जाएगा? कंट्री का नाम होगा फ्रांस। क्या नाम होगा? फ्रांस। चलिए ये नहीं आपके सामने लिटरेचर अवार्ड। अगला, वर्कशिप विलेज कहाँ पर बनाए जाएंगे? वर्कशिप विलेज जो है ये अरब नेशंस के अंदर आपको देखने को मिलेंगे, यूएई के अंदर इसको बनाया जाएगा। सबसे इंपॉर्टेंट है कि यूएई के अंदर सबसे पहला जो मंदिर है उसको खोला गया है और वहीं पर इसका आयोजन भी किया जाएगा और यहीं बनाया जाएगा वर्शिप विलेज। इसका आंसर क्या हो जाएगा? यूएई, दुबई के अंदर इसको बनाया जाएगा। आप ये देख पा रहे होगे यहाँ पे आपको ये मंदिर की जो अंदर की फोटो है वो आपको दिखाई दे रही होगी। बहुत सारे भगवान जो हैं उन सबकी फोटोज को यहाँ पर रखा गया है। अगला, कौन सी ऐसी राज्य सरकार है जिसके द्वारा एक पोर्टल लॉन्च किया गया, मैरिज पोर्टल? मैरिज पोर्टल किसने लॉन्च किया? तो ये लॉन्च किया गया किसके द्वारा? सॉरी, ये लॉन्च किया गया आंध्र प्रदेश की सरकार के द्वारा। आंध्र प्रदेश ने इसको इसलिए लॉन्च किया ताकि जो गर्ल चाइल्ड है उनको प्रॉपर एजुकेशन मिल सके और जब वो हायर एजुकेशन के लिए पहुंचेंगी तब उनको यहाँ पर क्या होगा, फाइनेंशियल सपोर्ट जो है वो प्रोवाइड किया जाएगा। अगला, गुज्जर बकरवाल एंड पहाड़ी। मैंने आपको सैटरडे को न्यूज़ पढ़ाई थी, वहां पे मैंने आपको पढ़ाया कि पहाड़ी कम्युनिटी जो है इनको एसटी के अंदर रख दिया गया है, फाइनली रख दिया गया है। ये सवाल जो है ये सवाल अक्टूबर का है, तो ऑब्वियस सी बात है कि पुराना सवाल है ये। कहा जा रहा है गुज्जर बकरवाल और पहाड़ी ये मेजरली आपको कौन से स्टेट में या यूनियन टेरिटरी में मिलेगी। अगेन जो भी बच्चे बाद में आ रहे हैं प्लीज क्लास के लिंक को एक बार इसे शेयर कर दीजिएगा। ये अक्टूबर का कंपाइलेशन है जो आपके हर एक एग्जाम को कवर करेगा, तो क्लास में आके रोना धोना मत, क्योंकि मुझे थोड़ा सा काम था, ज़रूरी था जाना, इसलिए क्लास रिकॉर्ड किया है। बट ये क्लास टाइम से पहले, पेपर से पहले आना भी ज़रूरी था, इसलिए ये आपके लिए यहाँ पे शेड्यूल किया गया है। इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? जम्मू एंड कश्मीर इसका राइट आंसर बनेगा। ये अनाउंसमेंट किसने किया था? अमित शाह जी के द्वारा ये अनाउंसमेंट किया गया था।
अगला सवाल, कहा जा रहा है धर्म चक्र परिवर्तन दिवस ये कब मनाया जाता है? तो यहाँ पे सबसे पहले क्या हो जाएगा, ये किसके नाम के साथ में जुड़ा है? बी आर अंबेडकर जी के नाम के साथ में जुड़ा हुआ है। अगर कहा जाए कि भैया इसका आयोजन कहाँ होगा, तो ये नागपुर के अंदर होगा। कहाँ पे? नागपुर के अंदर। कब होगा? 14 अक्टूबर को इसका आयोजन किया जाएगा। ये वही वाला समय है जब बी आर अंबेडकर जी ने अपना रिलीजन जो है उसको चेंज किया था, अपना जो धर्म है उसको बदला था। किसमें? बुद्धिज्म में। अगला, द सशस्त्र रामानुजन प्राइज जो कि मैथ्स के फील्ड में दिया जाता है। क्वेश्चन में कहा जा रहा है कि 2022 का ये अवार्ड किसको दिया गया? तो देखिए पहला वाला यानी कि इससे पहला वाला नीना गुप्ता जी को गया था, और इस बार की अगर हम बात करें तो इनमें से कोई भी नाम सही नहीं लिखा हुआ है। ये अवार्ड दिया गया है किसको? योंगजिंग टैंग को ये अवार्ड दिया गया है। और ये अवार्ड किससे जुड़ा है? ये जुड़ा है मैथ्स के साथ में। अगला सवाल, अरुणाचल प्रदेश के जो गवर्नर हैं यानी कि बी डी मिश्रा जी, अभी हाल ही में इनको कौन से राज्य के अंदर अपॉइंट किया गया है as a as a governor? तो इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? मेघालय के अंदर इनका अपॉइंटमेंट किया गया। कहाँ पर? मेघालय के अंदर इनका अपॉइंटमेंट किया गया है। अगर आपसे कहा जाए कि मेघालय सुर्खियों में क्यों है, तो मेघालय के अंदर अभी हाल ही में एक कैंपेन कंडक्ट की गई for connecting the people, for connecting the people ये ऑर्गेनाइज किया गया। तो इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? मेघालय। नेक्स्ट, एलन, जॉन और एंटोस। सवाल में कहा जा रहा है कि जो तीनों नाम आपको नजर आ रहे हैं इनको अभी हाल ही में अवार्ड से नवाजा गया है। सवाल में कहा जा रहा है कि इनको जो अवार्ड मिला है वो कौन से फील्ड में दिया गया है, आपको फील्ड बताना है। तो इसका करेक्ट आंसर यहाँ पे क्या हो जाएगा? ये बनेगा साइंस। क्या बनेगा? साइंस के फील्ड में इनको अवार्ड से सम्मानित किया गया है। अगर हम नोबेल की बात करें तो नोबेल अवार्ड जो है वो अलग अलग कैटेगरीज में मिलेगा, लेकिन इसमें जो इकोनॉमिक्स वाला है सबसे आखिरी में आता है और जो पीस वाला है वो ओस्लो से दिया जाएगा। इनमें से कौन सा ऐसा राज्य है जहां पे रिजर्वेशन को अभी हाल ही में बढ़ाया गया है सिक्स से टेन परसेंट, वो भी एस टीज के लिए? कौन से स्टेट में इसको हाइक किया गया है? वैसे हाइक अगर आप देखें तो केरला के अंदर भी किया गया है और कुछ स्टेट और भी हैं जो ऐसा करने के बारे में सोच रहे हैं। आपसे कहा जा रहा है कि यहाँ पे स्टेट कौन सा है, तो दिस इज तेलंगाना। कौन सा स्टेट है? तेलंगाना है जिसने अभी ऐसा किया है। अगर हम one percent reservation for the transgender की बात करें तो ये वन परसेंट रिजर्वेशन किसको दिया गया है? ये दिया गया है ट्रांसजेंडर्स को। किसके द्वारा? कर्नाटका की सरकार के द्वारा। अगला सवाल, सिद्दीपेट हिमरू एंड गोंगाडी, ये क्या है? ये अलग अलग आपको फैब्रिक्स देखने को मिलते हैं। सवाल में कहा जा रहा है कि अभी हाल ही में इनको यूनेस्को की लिस्ट के अंदर फीचर किया गया, यानी कि एड ऑन किया गया है। ये कौन से स्टेट के अंदर पाए जाते हैं? ये एक ही स्टेट है जिनके अंदर पाए जाते हैं। आपको स्टेट का नाम बताना है। देखो इन नामों को देख के ये तो क्लियर है कि ये नीचे के दोनों तो स्टेट नहीं होंगे, बचा कौन सा, पहला वाला या फिर दूसरा वाला। तो ये कहाँ से होगा? तेलंगाना से। तेलंगाना के अंदर आपको रामप्पा टेम्पल जो है काकतीय डायनेस्टी के द्वारा वो भी देखने को मिलेगा और उसको रखा गया है यूनेस्को की साइट के अंदर। किसमें रखा गया है? यूनेस्को की साइट के अंदर रखा गया है। अगला, which of the following state government has launched a welfare scheme named Aasra pension? Aasra pension योजना किसके द्वारा लॉन्च की गई? आज बगल वाली आंटी भी सोच रही होंगी यार रात के दस बज रहे हैं और लड़की अभी तक पढ़ा रही है, ऐसे कैसे, ऐसे कैसे, है ना। चलो कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, रात का दस बजा है, पूरी रात अपनी पड़ी है, काम करने के लिए कोई समय नहीं होता, है ना। बस प्रॉब्लम यहाँ पर ये थी कि ये क्लास नौ तारीख से पहले आना था, है ना, क्योंकि फिर पेपर स्टार्ट हो जाता, फिर इस क्लास का कोई मतलब नहीं था, फिर आपका रिवीजन करने के लिए फिर आप कहते हैं कि यार ये भी पढ़ना है वो भी पढ़ना है, फिर आपको ज्यादा हेडेक होता। तो इट्स बेटर कि ये क्लास आपका पहले आ जाता। क्या है, रात में ही तो यहाँ पे काम कर रहे हैं, कोई बात नहीं, सबको सो जाने दो, उसके बाद में हम लोग आइसक्रीम खाएंगे चुपचाप, ठीक है। चलिए इसका करेक्ट आंसर क्या बनेगा? आसरा पेंशन जो है ये भी तेलंगाना के अंदर ही लॉन्च की गई थी। Next, who became the first player from India to feature in 400 T20 matches? किसका नाम यहाँ पर आएगा? ये तो एक ही व्यक्ति है, this is one and the only Rohit Sharma. कौन हो जाएंगे? Rohit Sharma is the correct answer. अगले सवाल पे आइए, Singapore formula one grand prix किसके द्वारा जीती गई? Singapore formula one grand prix किसके द्वारा जीती गई? अब यहाँ पे देखो लुइस हैमिल्टन का नाम तो नहीं है और बीटल का नाम भी नहीं है, बचे यहाँ पे तीन ऑप्शन, मैक्स, चार्ल्स या सेर्गो। देखो मैक्स और सेर्गो ये दोनों के दोनों जो है ना, ये दोनों ही रेडबुल चलाते हैं, ये दोनों ही क्या चलाते हैं? रेडबुल चलाते हैं। तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? Sergio Perez is the correct answer. अगला सवाल, द नोबेल प्राइज 2022 मेडिसिन या फिर फिजिक्स के फील्ड में जो दिया गया ये मिला है किसको? स्वांटे पैबो को। सॉरी फिजिक्स कह रहे हैं, फिजियोलॉजी, सॉरी सॉरी फिजियोलॉजी, ठीक है, ये इनको दिया गया। आपसे सवाल में कहा जा रहा है कि कौन सी कंट्री से बिलोंग करते हैं, तो जहां से अवार्ड दिए जाते हैं ये वहीं से बिलोंग करते हैं, यानी कि स्वीडन, यानी कि स्वीडन, यानी कि मेडिसिन के फील्ड में इनको इस अवार्ड से सम्मानित किया गया है, जो कि स्वीडन से ही बिलोंग करते हैं। अगर आपसे कहा जाए कि किस चीज के लिए ये अवार्ड दिया गया है, तो ह्यूमन इवोल्यूशन, किसके लिए? ह्यूमन इवोल्यूशन के लिए अवार्ड दिया गया है। अगला सवाल, सुजय लाल थाउसेन और अनीश दयाल सिंह, इन दोनों लोगों का अभी हाल ही में अपॉइंटमेंट किया गया है। इनके पास में तो आपको SSB देखने को मिलता है और सीआरपीएफ जो है वो भी आपको इनके ही पास में देखने को मिलेगा। लेकिन इनका जो अपॉइंटमेंट हुआ है वो किसके लिए हुआ है? आईटीबीपी के लिए हुआ है। तो इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? सीएनडी। इसका राइट आंसर क्या होगा? CND is the correct answer. Next पे आते हैं, बताइए who has been appointed as a deputy election commissioner of the of the poll body of India. Poll body of India के अंदर अभी हाल ही में किसका अपॉइंटमेंट किया गया है? तो वो गुजरात से बिलोंग करते हैं, जिनका अपॉइंटमेंट हुआ है गुजरात कैडर से बिलोंग करते हैं। उनका नाम यहाँ पर क्या हो जाएगा? ये होगा अजय भादु। क्या नाम है? अजय भादु। ये रहे आपके सामने। अच्छा, इलेक्शन बड़े सही कैरेक्टर लगते हैं, क्या कहते हो? बड़े सही कैरेक्टर ये लगते हैं, है ना। एक आ, मैं कुछ कहीं इनका इंटरव्यू चल रहा था, पता नहीं क्या था, कहीं पे मेरी ऐसी नजर पड़ी तो इनके बारे में कुछ चीजें चल रही थी, इनका ही इंटरव्यू था, मतलब ये बता रहे थे किसी के बारे में। तो इन्होंने बताया कि इनके जो गुरु थे एक बार वो सेम होटल में रुके जहां पर ये रुके हुए थे, और गुरु भी कौन थे? मनोज बाजपेयी जी, आप लोग जानते होंगे उनका नाम। तो ये उनको बहुत ज्यादा फॉलो करते थे। तो इन्होंने बताया कि एक बार उनकी जो चप्पलें थी वो वहां पे होटल में छूट जाती हैं। तो ये बोलते हैं कि जब मुझे ये बात पता चली तो इन्होंने जाके वो चप्पलें जो थी वो अपने पास में रख ली। पता नहीं क्यों, देखो गुरु गुरु होता है, है ना, गुरु गुरु होता है। तो अगर उनकी कोई छोटी सी छोटी चीज भी अगर आपको नसीब हो गई ना तो बेटा समझ लेना वो आशीर्वाद है। ओके, तो ये इनका एक थॉट था। बहुत ही सही व्यक्ति लगते हैं, मतलब he is like down to earth person. इनके बारे में तो आप जितना भी पढ़ोगे आपको ऐसा लगेगा है सच में, मतलब जहाँ पे रहते थे वहां पे लाइट भी नहीं आती थी, जिस जगह में जिस गांव पे ये बिहार के अंदर रहते थे वहां पे लाइट भी नहीं आती थी, ऐसी सिचुएशंस थी। खैर टैलेंट कभी भी कहीं पर भी आपको मिल सकता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आइएगा, बताइए पाखरो टाइगर सफारी कहाँ पे बनाया जाएगा? पाखरो टाइगर सफारी कहाँ पे बनाया जाएगा? तो ये डेवलप किया जाएगा किस जगह पे? अच्छा अरे यार एक सेकेंड, किस जगह पे इसको डेवलप किया जाएगा आप आंसर करके बताओ। देखो यूपी तो नहीं है, है ना, यूपी तो नहीं है। अब बताओ इसका आंसर गुजरात भी नहीं है, इसका करेक्ट आंसर है उत्तराखंड के अंदर इसको डेवलप किया जाएगा। अगला सवाल, which city has been declared as a cleanest city? देखो भाई साहब, लगातार जो एक शहर आपको नंबर वन पे देखने को मिलता है वो छठी बार भी आपको कौन सा मिल रहा है? इंदौर। कौन सा मिल रहा है? इंदौर जो है वो नंबर वन पे रहा। अगला, इंडियन विमेन राइट एक्टिविस्ट जिनका नाम है सृष्टि बख्शी, इनको चैलेंजर या फिर चेंज मेकर अवार्ड से नवाजा गया है। सवाल में पूछा जा रहा है कि ये अवार्ड किसके द्वारा दिया जाता है, तो ये अवार्ड सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल यानी कि United Nation sustainable development goal के द्वारा दिया जाता है। नाम क्या है? सृष्टि बख्शी, जिनको ये अवार्ड दिया गया है। अगला सवाल, वर्ल्ड जंगल सफारी जो है वो कहाँ पर बनाया जाएगा? वर्ल्ड जंगल सफारी जो है ये पूरी दुनिया का सबसे बड़ा होगा जब ये बन के तैयार हो जाएगा। हरियाणा के अंदर इसको बनाया जाएगा। अभी प्रेजेंट टाइम की अगर हम बात करें तो अफ्रीका वाला जो है वो आपको सबसे बड़ा देखने को मिलता है। नेक्स्ट, पुलमपारा। पुलमपारा ये है ग्राम पंचायत। सवाल में कहा जा रहा है कि ये आपको कौन से स्टेट के अंदर मिलेगा, because this is the first gram panchayat जहां पे आपको क्या मिलेगा, डिजिटलाइजेशन भी देखने को मिलता है। आप बताइए इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? This is located in Kerala. कहाँ? केरला के अंदर आपको इसकी लोकेशन मिलेगी। चलिए नेक्स्ट पे आइए। इंडिया लेजेंड, इनके द्वारा अभी हाल ही में road safety world series trophy जो है वो जीती गई है। श्रीलंका को हरा के ये जीता है। सवाल में कहा जा रहा है कि इंडिया लेजेंड ने इसको कितनी बार जीत लिया है, तो दूसरी बार भी इन्होंने ही जीता। पहली बार भी इन्होंने ही जीता था पहला एडिशन, ये दूसरा एडिशन था जिसको एक बार फिर से किसने जीता, इनके द्वारा ही जीता गया है। अगला सुनिएगा, What is the rank of India in commitment to reducing the inequality? Inequality को रिड्यूस करने के लिए एक रैंकिंग रिलीज की गई। सवाल में आपसे कहा जा रहा है कि इस रैंकिंग के अंदर इंडिया की रैंकिंग कितनी रखी गई है। इंडिया की रैंकिंग कितनी रखी गई है? लास्ट वाली रखी गई है 123। कितनी है? 123 जो है वो इंडिया की रैंकिंग रखी गई है। Next, at every which month exercise Prasthan conducted. Exercise Prasthan जो है यह आपको हर छह महीने पर देखने को मिलती है। कितने महीने पे? हर छह महीने को आपको ये देखने को मिलेगी। ईस्टर्न कमांड के द्वारा इसका आयोजन किया जाता है। अगर हम ईस्टर्न कमांड की बात करें तो ईस्टर्न कमांड का जो हेडक्वार्टर आपको मिलेगा वो विजाग विशाखापट्टनम के अंदर लोकेटेड है। अगला सवाल, Who has been elected as the member of the executive committee of the Inter Parliamentary Union? किसका अपॉइंटमेंट हुआ है? भाई उड़ीसा से व्यक्ति हैं, उड़ीसा से पर्सनालिटी हैं जो बिलोंग करती हैं, उन्हीं का अपॉइंटमेंट यहाँ पे किया गया है। और इनका नाम क्या है? अपराजिता सारंगी। क्या नाम है? अपराजिता सारंगी। ध्यान दीजिएगा, she belongs from Odisha. कई बार स्टेट भी पूछा जाता है। Seventh edition Indian art festival का कहाँ पर आयोजित किया गया? थके तो नहीं हो? देखो थकना मना है। कम, ये अक्टूबर का कंपाइलेशन है, अक्टूबर में इतनी भर भर के न्यूज आई है और इसी तरीके से नवंबर के अंदर भी आपकी जो न्यूज है ना वो बहुत ही ज्यादा भर भर के आ रही है आजकल, है ना। तो इसका कंपाइलेशन थोड़ा सा लेंदी होगा, बट एक बारी से जोर लगा के सेशन को जरा शेयर वेयर मार दिया करो यार। इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? दिल्ली के अंदर इसका आयोजन किया जाएगा। कहाँ होगा? दिल्ली के अंदर इसका आयोजन होगा। अगला, कमलप्रीत कौर इनके ऊपर अभी हाल ही में प्रतिबंध लगाया गया। सवाल में कहा जा रहा है कि ये कौन से खेल से जुड़ी हुई है, तो इनका जो नाम है वो किससे जुड़ा हुआ है? डिस्कस थ्रो के साथ में इनका नाम जुड़ा हुआ है। अभी हाल ही में इनके ऊपर प्रतिबंध लगाया गया है, वो भी तीन सालों का। तीन सालों तक ये किसी भी स्पोर्ट्स के अंदर पार्टिसिपेट नहीं कर पाएंगी। वर्ल्ड इकोनॉमिक आउटलुक जो कि बताती है आपकी कंट्री की इकोनॉमी कितनी रहेगी, सवाल में कहा जा रहा है कि ये किसके द्वारा जारी की जाती है। NITI Aayog no, World Economic Forum no, बचे दो ऑप्शन आईएमएफ या फिर वर्ल्ड Bank. तो इसका करेक्ट आंसर होगा आईएमएफ, जिसके द्वारा बताया गया है कि सिर्फ इंडिया ही क्या, ऑल ओवर द वर्ल्ड में अगर आप देखोगे तो आपको रिसेशन देखने को मिलेगा आने वाले समय में। और ये जो रिसेशन होगा इसकी वजह से हर कंट्री की जो इकोनॉमी होगी या फिर जीडीपी जो होगी वो स्लो डाउन होती जाएगी। नेक्स्ट पे आइए, इंडियन नेवल शिप जिसका नाम है तरकश, अभी हाल ही में ये एक एक्सरसाइज के अंदर पार्टिसिपेट करने गई जिसका नाम है इप्समार सेवन। ये कहाँ पर भेजी गई? तो इसको भेजा गया है कहाँ पे? साउथ अफ्रीका के अंदर इसको भेजा गया है। ये एक्सरसाइज तीन देशों के बीच में होती है, India, Brazil and South Africa. इन तीनों के बीच में इस नेवल एक्सरसाइज का आयोजन किया जाता है। नेक्स्ट पे चलो, अगला सवाल, इंडिया का पहला कदावर स्प्लेंडर लॉरिस सेंचुरी कहाँ पे बनाया गया है? बहुत इंपॉर्टेंट, बताओ कहाँ पे बनाया गया है? इसका करेक्ट आंसर होगा तमिलनाडु। चांद सी महबूबा होगे मेरे अब, ऐसा मैंने सोचा था। हाँ, इसकी आंखें बिल्कुल वैसी हैं जैसा हम लोगों ने सोचा था। देख रहे हो बेटा, यही है, गौर से देख लो भाई। इंडिया के अंदर पहला ऐसा सेंचुरी बनाया जा रहा है तमिलनाडु के अंदर, जहां पे इसको कंजर्व किया जाएगा। ये भी सोच रहा है भाई कैसे ऐसा हो गया, ये भी सोच रहा है भाई साहब कैसे ऐसा हो गया, मुझे तो किसी ने बताया ही नहीं। कोई बात नहीं, इसको भी चश्मा लगा दिया गया है, ठीक है। अगला सवाल, Who among the following actor will become the first actor to shoot in the space? Space पे शूटिंग करने वाले सबसे पहले इसमें से एक्टर जो हैं वो कौन से बनेंगे? आपने एक मूवी देखी होगी या सुनी होगी, मिशन इम्पॉसिबल। मिशन इम्पॉसिबल, तो बस यहाँ पे जो नाम है वो नाम किसका आएगा? Tom Cruise. कौन है? टॉम क्रूज आपको यहाँ पर मिलेंगे। अगला, which state has launched football for all program? अभी आपने देखा था कि फीफा के साथ में ऑल इंडिया फेडरेशन ने मिलकर एक प्रोग्राम लॉन्च किया जिसका नाम क्या था? Football for all. लेकिन यहाँ पे एक स्टेट भी ऐसा है जिसने इस प्रोग्राम को लॉन्च किया और वो स्टेट कौन सा है? That is Odisha. That is Odisha. Odisha के द्वारा इसको लॉन्च किया गया है। नेक्स्ट पे आइए, खुंजराब पास, ये पास जो है कहाँ पे मिलेगा? देखो भाई साहब, आजकल पाकिस्तान की दुर्गति जैसी चल रही है। यहाँ पे पूरी दुनिया का सबसे ऊंचा जो एटीएम है वो ओपन किया गया है, ठीक है, ये ओपन किया गया है। अगला, पैसा है नहीं, पैसा लेने के लिए जा रहे हैं चाइना के पास में। जब तक चाइना के पास में पैसा लेने गए तब तक उधर गोलियां चल गई और बनाएंगे एटीएम सबसे ऊंचाई पर। खैर कोई बात नहीं। अगला देखिएगा माउस डियर, ये आपको कहाँ पर मिलेगा? क्योंकि इसको रीइंट्रोड्यूस किया गया है तो ये आपको मिलेगा तेलंगाना के अंदर। कौन से स्टेट में रीइंट्रोड्यूस किया जा रहा है? तेलंगाना के अंदर इनको रीइंट्रोड्यूस किया जा रहा है। नेक्स्ट सवाल बताइए, अश्मिता दोरजी ये झारखंड से बिलोंग करती हैं और अभी हाल ही में इन्होंने मानसलू नाम का जो माउंटेन है उसके ऊपर चढ़ाई की और वो भी विदाउट ऑक्सीजन सप्लीमेंट। सवाल में कहा जा रहा है कि ये कौन से कंट्री के अंदर लोकेटेड है, तो इसकी लोकेशन आपको कहाँ मिलेगी? नेपाल के अंदर आपको इसकी लोकेशन देखने को मिलती है। नेक्स्ट पे आइए, यूनियन मिनिस्टर अनुराग ठाकुर जी के द्वारा भी हाल ही में water sports centre, water sports centre launch किया गया है। यह आपको कहाँ पर मिलेगा? तो ये आपको हिमाचल प्रदेश के अंदर मिलेगा। वाटर स्पोर्ट्स सेंटर है, यानी कि वाटर से जुड़े हुए जो भी स्पोर्ट्स होते हैं उनके लिए यहाँ पे ट्रेनिंग वगैरह प्रोवाइड की जाएगी, जैसे कि रिवर राफ्टिंग हो गया। अभी चेनाब के अंदर रिवर राफ्टिंग फेस्टिवल जो है उसका आयोजन भी किया गया था। अगला, गुजरात के अंदर एक प्रोग्राम आता है आत्मनिर्भर गुजरात स्कीम 2022। सवाल में कहा जा रहा है कि ये जो स्कीम है इसमें से कौन से सेक्टर से जुड़ी हुई है, तो ये इंडस्ट्रियल सेक्टर के साथ में जुड़ी हुई है। किसके साथ? इंडस्ट्रियल सेक्टर के साथ में। अगला, who has inaugurated the Chhattisgarh Olympics? Chhattisgarh Olympics जो है ये किसके द्वारा इनोग्रेट किया गया? आपसे कहा जा रहा है कि किसके द्वारा इसको इनोग्रेट किया गया है, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा भूपेश बघेल जी के द्वारा इसको इनोग्रेट किया गया है। ठीक है, इंपॉर्टेंट नाम है, इसको भूल मत जाइए, ज्यादा जरूरी नाम है। क्यों? क्योंकि अभी हाल ही में यहाँ पे नेशनल ट्राइबल फेस्टिवल जो है उसका भी आयोजन किया गया। छत्तीसगढ़ ने अपना हैप्पी वाला बर्थडे मनाया था 1 नवंबर को। अगला सवाल, एजुकेशन 4.0 या 4.0 रिपोर्ट ये भी हाल ही में रिलीज की गई। आपसे कहा जा रहा है कि इस रिपोर्ट को किसके द्वारा जारी किया गया, तो ये रिपोर्ट आती है किसके द्वारा? वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम के द्वारा इस रिपोर्ट को जारी किया जाता है, जिसके अंदर बोला गया कि इंडिया के अंदर जो एजुकेशन सेक्टर है उसे और भी ज्यादा बेहतर तरीके से काम करने की जरूरत है। अगला बताइए, मोमलू, मोमलू केव। सवाल में कहा जा रहा है कि ये जो पर्टिकुलर केव है इसको यूनेस्को की जियोलॉजिकल साइट के अंदर रखा गया है। आपको बताना है कि ये कौन से स्टेट के अंदर लोकेटेड है, तो ये आपको मिलेगा कहाँ पर? मेघालय के अंदर। मेघालय के गवर्नर कौन हो गए? बीडीजी यहाँ पे इसके गवर्नर हो जाएंगे। और ये याद रखना कि यहाँ पर आपको ये देखने को मिलेगा। लिविंग रूट ब्रिजेस जो है वो भी आपको कहाँ मिलेंगे? वो भी आपको मेघालय के अंदर ही मिलेंगे।
चलिए नेक्स्ट पे आइए, बताइए which of the following state government has constituted ten member body, जिनकी जिम्मेदारी क्या थी कि भैया वल्चर्स वगैरह जो है उनको कंजर्व किया जा सके, तो ये तमिलनाडु ने किया था। किसने लॉन्च किया था? तमिलनाडु के द्वारा इसको लॉन्च किया गया था। क्यों? क्योंकि वल्चर्स जो हैं वो इंडेंजर्ड कैटेगरी में आ गए हैं और धीरे-धीरे करके जो इनकी संख्या है वो कम होती चली जा रही है, तो इनकी संख्या को बनाए रखने के लिए यहाँ पर इसको लॉन्च किया गया तमिलनाडु के द्वारा। अगला सवाल पे आ जाओ। कहा जा रहा है कि इनमें से कौन सा ऐसा स्टेट है जिसने एससी के लिए पंद्रह से सत्रह और एसटी के लिए तीन से सात ये यहाँ पे क्या किया है, रिजर्वेशन को इंक्रीज किया है। आपको यहाँ पे स्टेट का नाम बताना है कि किसने ऐसा किया है, तो ये किया जाएगा किसके द्वारा? कर्नाटका के द्वारा ऐसा किया गया है। कर्नाटका ने भी अभी हाल ही में अपना पहली नवंबर को, फर्स्ट नवंबर को अपना बर्थडे मनाया था और यहाँ पे राज्य उत्सव जो है वो मनाया गया और यहीं पे अवार्ड जो है वो भी दिए जाते हैं। अगला, इनमें से कौन सी कंट्री ऐसी है जिसने अभी हाल ही में, आहा देखो जरा, निहोंशु कहा जा रहा है, निहोंशु के लिए जीआई टैग मांगा है। ये जो निहोंशु है ये भाई क्या है? ये हो जाएगा चावल के पानी से बना हुआ एक अल्कोहलिक बेवरेज। ये रहा। कहा जा रहा है कि भाई ये कौन सी कंट्री का है, तो ये बनाया जाता है कहाँ पे? जापान के अंदर। लेकिन जीआई टैग की जो डिमांड चल रही है वो कहाँ पे चल रही है? वो इंडिया के अंदर, चेन्नई के अंदर डिमांड की जा रही है। अगला सवाल, दिवाली जो है वो छुट्टी के पर्व में मनाया जाएगा कौन सी कंट्री में अगले साल से, या कौन सी सिटी में अगले साल से? तो इसका करेक्ट आंसर होगा न्यूयॉर्क के अंदर। यहाँ पे न्यूयॉर्क के अंदर दो हज़ार तेईस से दिवाली की जो छुट्टी है वो भी आपको देखने को मिलेगी। चलिए नेक्स्ट पे आइए, बताइए इंडियन ओरिजिन, आहा ये सवाल बताओ तो जाने, कहेंगे हे भगवान, हे भगवान। देखिए कहा जा रहा है ऋषि सुनक के बारे में, आप सबको पता है फोर्टी टू इयर्स के हैं, यंगेस्ट हैं, लेकिन क्वेश्चन में कहा जा रहा है कि अब तक के इतिहास में जरा बताओ। तो देखिए यहाँ पे जो नाम आएगा वो नाम आएगा विलियम पिट का। किसका नाम आएगा? विलियम पिट का यहाँ पे नाम आएगा। He is the youngest one. अगला, टाइगर ट्रायम्फ एक्सरसाइज जो है वो jointly conducted by USA and India. सवाल में कहा जा रहा है at which place, at which place. तो यहाँ पर टाइगर ट्रायम्फ एक्सरसाइज जो है वो ईस्टर्न कमांड के द्वारा आंध्र प्रदेश के अंदर जो विशाखापट्टनम की लोकेशन है वहां पे इसका आयोजन किया जा रहा है। नेक्स्ट पे चलिए, अगला सवाल, in which year UN has been made. देखो जब यूएन का हैप्पी वाला बर्थडे होता है तभी पोलियो दिवस भी होता है। यूएन को बनाया गया कब? नाइनटीन फोर्टी फाइव में। पहले ये लीग ऑफ नेशन हुआ करता था। तो इसका हैप्पी वाला जो बर्थडे है वो कब होगा? ट्वेंटी फोर्थ ऑफ October को मनाया जाता है नाइनटीन फोर्टी फाइव। कब? नाइनटीन फोर्टी फाइव। चलिए नेक्स्ट पे आइए।
Who has awarded the people of Ukraine its annual Sakharov Prize for freedom of thought? सवाल में कहा जा रहा है कि ये जो पर्टिकुलर अवार्ड है, ये अवार्ड किसको दिया गया है? ये अवार्ड दिया गया है शखरोव प्राइज के द्वारा। आपको बताना है कि इसमें ये अवार्ड दिया किसके द्वारा जाता है। तो ये यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, ये है यूरोपियन पार्लियामेंट। किसको दिया गया? यूक्रेन के नागरिकों को ये अवार्ड दिया गया है। नेक्स्ट, साइक्लोन सितरांग, ये क्या है? ये एक साइक्लोन है जो अभी हाल ही में बहुत तेजी से बढ़ रहा था, लेकिन धीरे धीरे ये स्लो डाउन होता चला गया। ये अभी हाल ही में आपको कौन सी कंट्री के अंदर हिट करता हुआ देखने को मिलता? तो ये हो जाता कौन सा? बांग्लादेश। कौन सा था? बांग्लादेश। अगर कहा जाता कि ये नाम किसने दिया है, तो ये नाम दिया गया था किसके द्वारा? थाईलैंड के द्वारा ये नाम जो है वो दिया गया था। नेक्स्ट, इसरो का सबसे हैवी रॉकेट जिसका नाम है एस सॉरी जिसका नाम है L V M three mark two, आपको बताना है किसने भी हाल ही में यूके की कुछ सैटेलाइट्स को लॉन्च किया है। नंबर ऑफ सैटेलाइट्स क्या होगा? ध्यान दीजिएगा कि पहले इसको हम जीएसएलवी के नाम से जानते थे, अब ये क्या हो गया? एलवीएम हो गया, यानी कि लॉन्च व्हीकल हो चुका है इसका नाम अब। चलिए, ये हो जाएंगे टोटल कितने? 36। कितनी? 36। नेक्स्ट, कहा जा रहा है प्रधानमंत्री आवास योजना अर्बन के अंदर जो अवार्ड दिया गया है वो अभी हाल ही में अवार्ड किसको मिला है? तो ये अवार्ड दिया गया है यूपी को। किसको अवार्ड मिला है? यूपी को इस अवार्ड से सम्मानित किया गया है। नेक्स्ट, हम्म, देख रहे हो रात में कितना बज रहा है? दस पच्चीस सा हो रहा है और अभी भी लोग पटाखे चला रहे हैं। बताइए, तराई एलिफेंट रिजर्व, ये क्या होगा? तीसरा एलिफेंट रिजर्व बनाया जाएगा। आपको बताना है कौन से स्टेट के अंदर, क्योंकि दुधवा और यहाँ पे एक और टाइगर रिजर्व है वो है पीलीभीत, ये याद रखिएगा, है ना। और यहाँ पे क्या होने जा रहा है? एलिफेंट रिजर्व की बात हो रही है, वो तो क्या है? टाइगर रिजर्व। एलिफेंट के लिए अगर बात होगी तो ये यूपी के अंदर बनाया जाएगा। दुधवा नेशनल पार्क है, दुधवा टाइगर रिजर्व भी है, दुधवा एलिफेंट के लिए भी जाना जाता है। अगला, कदमत बीच, कदमत बीच ये ब्लू फ्लैग टैग के अंदर जोड़ा गया है। इसके अंदर अगर आप देखें ब्लू फ्लैग टैग के अंदर तो अभी तक टोटल दस बीचेस होते थे, लेकिन इसके अंदर दो नए बीचेस को भी जोड़ा गया और अब इसमें टोटल कितने बीच हो गए? बारह बीचेस आपको देखने को मिलेंगे। कितने? बारह बीचेस। ग्यारहवें नंबर का कौन सा है? थुंडी हो जाएगा। और बारहवें नंबर का कौन सा हो जाएगा? कदमत हो जाएगा। कहाँ पर है ये? तो ये आपको मिलेंगे लक्षद्वीप पे। कहाँ मिलेंगे? लक्षद्वीप पे आपको इसकी लोकेशन मिलेगी। अगला, बेस्टू वर्ष कहाँ पर मनाया जाता है? तो ये क्या है? ये है नया साल।
ये क्या है? हैप्पी न्यू ईयर है। तो ये कब मनाया जाएगा? तो ऑब्वियस सी बात है कि ये मनाया जाएगा कब? जब अभी ये दिवाली के बाद इसका सेलिब्रेशन किया जाता है। यह गुजरात के अंदर मनाया गया। कहाँ? गुजरात का ये नया साल होता है। हर घर जल योजना के अंदर अभी हाल ही में नया वाला जो राज्य जुड़ा है वो कौन सा वाला जुड़ा है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा गुजरात। आपने सुना हुआ है गोवा होगा, तेलंगाना होगा, हरियाणा होगा, ये कुछ ऐसे स्टेट्स हैं जो आपको मिलेंगे ऑलरेडी यहाँ पे एडेड, लेकिन जो नया वाला है वो आपका कौन सा हो जाएगा? ये हो जाएगा गुजरात। जल शक्ति मंत्रालय, ये याद रखिएगा, इसके अंडर में ही इसको लॉन्च किया गया था। जल जीवन मिशन भी इसके अंदर में ही आता है। ओहो, पराग अग्रवाल, क्या बताएं अब, हैं? Parag Agrawal CEO of which company? तो ये ट्विटर के, किसके? ट्विटर के। अब इनकी जगह पे कौन आ गया? एलन मस्क खुद ही आ गए। एलन मस्क खुद ही यहाँ पे अब अपनी कंपनी को देख रहे हैं, ठीक है। अगला, which state government has launch the Kunj app? Kunj app जो है बच्चों के लिए लॉन्च किया गया ताकि साइबर क्राइम से उनको प्रोटेक्शन प्रोवाइड की जा सके। सवाल में कहा जा रहा है कि कौन से स्टेट के अंदर इसको लॉन्च किया गया, तो ये केरला के अंदर लॉन्च किया गया। कहाँ? केरला के अंदर। अगला, शौर्य दिवस। शौर्य दिवस सवाल में कहा जा रहा है कि ये कब मनाया जाता है, तो देखिए हमारी जो इन्फेंट्री फोर्सेज हैं वो गए थे जम्मू एंड कश्मीर के अंदर, उसी के उपलक्ष्य में ये जो दिवस है मनाया जाता है। कब मनाया जाएगा? 27 अक्टूबर को मनाया जाता है। कब? 27 अक्टूबर को मनाया जाता है। अगला, आकाश फॉर लाइफ तीन दिनों का स्पेस कॉन्फ्रेंस कहाँ पर आयोजित किया जाएगा? आकाश फॉर लाइफ तीन दिनों का कॉन्फ्रेंस कहाँ पर ऑर्गेनाइज किया जाएगा? तो इसका शुभारंभ होगा कहाँ पर? देहरादून के अंदर इसको लॉन्च किया जाएगा। तीन दिनों का ये कॉन्फ्रेंस कंडक्ट किया जाएगा। अगला, एमपी यानी कि मेंबर ऑफ पार्लियामेंट जिनका नाम है जामयांग शेरिंग, इनके द्वारा मैं भी सुभाष कैंपेन जो है इसको लॉन्च किया गया। कहाँ से? लेह से इसको लॉन्च किया गया। सवाल में कहा जा रहा है कि मेंबर ऑफ पार्लियामेंट कहाँ से हैं, तो ऑब्वियस सी बात है लद्दाख से हैं। कहाँ से? लद्दाख से आपको मेंबर ऑफ पार्लियामेंट मिलेंगे। ये कैंपेन जो है ये आगे जाके मुंबई और कैलकाटा में भी लॉन्च होगा। इसके अलावा ये शोक ब्रिज है जो लॉन्च किया गया और ये जो ब्रिज है ये करीबन 14,000 फीट की ऊंचाई पर आपको मिलेगा। शोक नदी के ऊपर इसकी लोकेशन बनी हुई है। ये भी अभी हाल ही में इनोग्रेट कर दिया गया है। कॉम्पिटेटिव या कंपटीशन कमीशन ऑफ इंडिया, इसके अंदर अभी हाल ही में अपॉइंटमेंट किया गया है संगीता जी का। सवाल में कहा जा रहा है कि ये बताइए कि ये जो एक्ट है ये एक्ट कब आता है, तो ये एक्ट आएगा कब? 2002 में इस एक्ट को प्रेजेंट किया जाता है। अच्छा, अब यहाँ से कुछ आपके वन लाइनर्स हैं, जल्दी जल्दी से उनको रिकॉल कर लीजिएगा और सेशन को एक बार से लाइक और शेयर जरूर से मार दीजिएगा। एफएटीएफ के लिस्ट के अंदर ग्रे वाली में से पाकिस्तान बाहर जा चुका है। ब्लैक लिस्ट के अंदर म्यांमार को जोड़ दिया गया।
दूसरा, COP27 का आयोजन जो है वो इजिप्ट के अंदर किया जाएगा। शर्म अल शेख नाम की जगह पर इसका आयोजन किया जाएगा। कॉप 27 है ये। नेक्स्ट, एक बॉम्ब का नाम सुनने को मिला जिसका नाम है डर्टी बॉम्ब। ये जो बॉम्ब है किसके पास में? हम फटाक से आंसर मारेंगे रशिया, लेकिन एक्चुअल में ये रशिया के पास में नहीं, ये आपको यूक्रेन के पास में देखने को मिलता है। लेकिन इसके अंदर यूरेनियम का जो इस्तेमाल है वो नहीं किया जाता है। अगला, बीसीसीआई ने अभी हाल ही में अनाउंस किया है कि दोनों के दोनों जो हैं अब इन लोग को सेम सैलरी मिलेगी, यानी कि मेंस और वुमेन दोनों कैटेगरी में सेम सैलरी जो है वो दी जाएगी। बिनी रॉजर का नाम आपने सुना होगा या रॉजर बिनी का नाम सुना होगा। हम तो देखो आगे का पीछे और पीछे का आगे घूम जाता है इनका नाम। रॉजर बिनी, रॉजर बिनी जो है इनको भी हाल ही में बीसीसीआई के अध्यक्ष के रूप में चुना गया है। किसकी जगह पे? सौरव गांगुली की जगह पे। उसके बाद में ही ये अनाउंसमेंट जो है ये किया जाता है। ठीक है, चलिए। आहा मैम, अब तो सर्दियों का दिन आ ही गया है, अब तो ये तो चले गए, अब ऐसा रिकॉर्ड हम भी तो बना सकते हैं, हैं? बिल्कुल आप भी बना सकते हैं। वर्ल्ड के सबसे गंदे व्यक्ति जिनका नाम है अमुहाजी, अभी हाल ही में इनकी डेथ हुई है। कहाँ पे? ईरान के अंदर, 94 इयर्स के ये थे। ओके, चलिए अगले पे आते हैं। सिम्बेक्स एक्सरसाइज 26 से लेकर 30 अक्टूबर के बीच में विशाखापट्टनम में इसका आयोजन किया गया। ये ट्वेंटी नाइन्थ एडिशन था। इंडिया और सिंगापुर के बीच में इसका आयोजन किया जाता है। ध्यान दीजिएगा, विशाखापट्टनम में इसका आयोजन हो रहा है, यानी कि नेवल एक्सरसाइज है। अगला, गरुड़ 7, ये जोधपुर के अंदर होती है, ये एयरफोर्स की एक्सरसाइज है। इसका आयोजन 26 तारीख से लेकर 12 के बीच में किया जा रहा है और ये इंडिया और फ्रांस के बीच में कंडक्ट की जाती है। तो ये था अपना आज का रिविजन session. I hope कि आप सबने हर एक पॉइंट को रिवाइज कर लिया होगा। Now wish you all the very best for the examination. अब जिन भी बच्चों ने टेस्ट सीरीज के अंदर ये टेस्ट नहीं दिया था, भैया टेस्ट दे दिया करिए, जरूरी होता है। अब तो टेस्ट हो ही चुका है आई थिंक, या फिर जब मैं ये शॉर्ट मतलब ये जो वीडियो आपके लिए आएगा तब तक शायद ना भी हुआ। इसके अलावा जो भी बच्चे ऐसे हैं जिनको SSC की तैयारी करनी है, SSC के अंदर कोई भी examination, CGL, CGL, MTS, any examination, आप इस बैच को ज्वाइन कर सकते हैं जो कि 10 तारीख से शुरू हो रहा है रैंकर्स बैच के नाम से। इसके अलावा एफसीआई के लिए जो आपका क्रैश कोर्स स्टार्ट हो रहा है ये 16 तारीख से स्टार्ट हो जाएगा, आप इसको भी ज्वाइन कर सकते हो। आपको कौन सा बैच करना है आप अपने हिसाब से देख लीजिए। दिस इज टेलीग्राम, KRATI10 कोड के साथ में आप इसको ज्वाइन कर सकते हो, जहाँ पे आपको 10% डिस्काउंट भी मिलेगा। ठीक है, और आइकॉनिक Subscription भी अवेलेबल है। टाइमली ज्वाइन करिएगा सो दैट आपका कोई भी पॉइंट, कोई भी क्लास जो है वो ना छूटे। चलिए तो मिलते हैं हम आप लोगों से अगले वाले session में सुबह 7 बजे only on wifistudy channel. Till then खुश रहिए, मुस्कुराते रहिए, keep learning, keep revising and wish you all a very good luck.